हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका अपने परिवार पुल टेकनिक कलब में आज हम इस वीडियो में ओक्सिकरन संख्या निकालना सिखेंगे जाके मेस्ट्री का बहुत ही मौस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक है इससे आपके एक्जाम में अक्सर एक से दो कोशन पूछ लिये जाते तो हम सीखते हैं ओक्सिकरन संख्या निकाला कैसे जाता है पहला प्रस्ण है H2SO4 में S यानि सल्फर का ओक्सिकरन संख्या बताना है देखिए अब इसे ओक्सिकरन संख्या हम लोग निकालते कैसे और equal to हम लोग 0 देंगे क्यों क्योंकि हम लोग योगिक का ऑक्सिक्रन संख्या निकाल रहे हैं फर्दर अब हम लोग इसे आगे solve करेंगे यहाँ पर 2 plus 6 minus 8 equal to 0 होगा और यहाँ से x का value हम लोग का आ जाएगा 8 इधर जाएगा plus minus 2 यानि कि 6 हम लोग का answer हो जाएगा यानि plus 6 हम लिखें, direct 6 लिखें नहीं चुलेंगे नहीं तो गलत हो जाएगा अब हम सूच रहे हो कि hydrogen का हम लोग यहाँ पर 1 क्यों लिखें oxygen के जगा पर minus 2 क्यों लिखें तो चलिए अब हम लोग इसे देखते हैं कि हम लोग ने ऐसा क्यों किया अब देखेंगा हम लोग ने hydrogen को 1 क्यों लिखा देखें, hydrogen का atomic number भी 1 होता है और उसके बाहरी cell में 1 electron रहते हैं और हम लोग को पता होगा कि hydrogen हम लोग का duplet यानि 2 में खुश हो जाता है इसलिए उसे 1 की जगूरत है इसलिए उसका 1 हो जाएगा उसका oxygen संख्या अब फिर देखते है oxygen का हम लोग ने minus 2 क्यों लिखा तो oxygen का हम लोग का 8 होता है इसका electronic विन्यास में हम लोग देखें तो पहले में 2 रहता है और दूसरे में 6 इलेक्ट रहता है अब ये 6 तो देगा नहीं ये 2 किसी से लेके अपना अश्टक को पूड़ा करेगा तो ये किसी से 2 लेगा इसलिए इसका minus 2 हो जाता है I hope कि आप oxygen और hydrogen का अच्छे से समझेऊंगे हम एक और example लेके आपको समझाते हैं ताकि आपका concept अच्छे से clear हो जाए अगला example आपके पास है की एमेनोफोर में निकालना है हम लोग का एमेन का तो यहां पर फिर हम लोग इससे सॉल्व करेंगे की का क्या होगा तो की का प्लस होना हो जितने भी हमारे फर्स्ट ग्रूप की एलिमेंट है जैसे की hydrogen, lithium, sodium, potassium, rubidium, sodium, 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 sodium इन सभी का one होता है तो की एहां पर कितना one है यानि one into one एमेन का हम लोग का निकालना है इसलिए प्लस six लिखेंगे अभी थोड़ी दिर पहले हम लोग ने देखा oxygen का minus 2 होता है तो oxygen कितने है? चार है तो minus 2 से multiply करेंगे हम लोग जोगी का निकाल रहे है इसलिए हाँ पर हम लोग 0 लिखेंगे फिर इससे आगे solve हम करेंगे तो हैं हमारा आएगा one plus x minus eight equal to zero यानि फिर आगे हम लोग का हो जाए x minus seven equal to zero that is x equal to plus seven हम लोग लिखें ध्यान देजिए प्लस देना नी बार रहे उक्सिकरन संख्या निकालना दोस्तों अब आप अच्छे से सीख चुके अब हम एक previous year प्रसन लेते जिसे अब आप solve करिए है देखे प्रसन में कह क्या रहे है प्रसन में पूछा गया है कुलिरीन का औक्सिकरन संख्या प्लस पाच है यहाँ पर अक्सिकरन संख्या में पहले से बता दिया गया और पूछ रहा है इस अभी योगिकों में से किसमे कलिरीन का संख्या पाच हागा वो हमारा और एक टैंसर होओ देखें इस सवाल को solve करने काऊ हम आपको दो तरीका बताओं पहले जैसे हम लोग सॉल्व करते आ रहे थो ऐसे करेंगे ठीक है तो पहले हम लोग वैसे सॉल्व करके देखते हैं हमें कुलिरीन का निकालना है तो यहां पर एकस लिखेंगे फिर प्लस देंगे ओक्सीजन का होता है माइनस दो इसलिए हम लोग माइनस दो से इसे मल्टिप्लाइ करेंगे योगिक का निकाल रहा है इसलिए हम लोग इसे जिरो देंगे फिर आगे इसे solve करेंगे 1 हो जाएगा plus 6 minus 6 equal to 0 हो जाएगा फिर आगे इसे solve करेंगे तो x minus 5 equal to 0 इसलिए x बराबर हम लोग का plus 5 आगे है यानि x बराबर plus 5 किसमें आया option number ये को जब हमने solve किया यानि option number ये हमारा correct answer हो जाएगा अब इसे हम लोग दूसरे तरीका से solve करके देखते हैं दूसरा तरीका हम लोग का क्या कह रहा है तो दूसरे तरीका में फिर हम option number 1 को उठाएगे option number 1 में कितने hydrogen है एक hydrogen ये आपर एक लिखे 1 into 1 लिख लेंगे plus कुलिरीन का 5 बोलाते हैं अगर भैलू जीरो आ जाता है तो वही हमारा correct answer हो अगर इसमें नहीं आगा तो फिर इसमें रखेंगे फिर इसमें रखेंगे फिर इसमें रखेंगे पहले हम option number 1 से try करते हैं तो कुलिरीन का प्लस 5 बोलाता है हम प्लस 5 रखके यहां पर देखते हैं फिर प्लस oxygen का कितना होता है माइनस 2 होता है तो 3 into minus 2 करेंगे और फिर इसमें solve करते हैं 1 प्लस 5 माइनस 6 फिर इसमें आगे solve करने पर हमारा आएगा 6 माइनस 6 इक्वल टू 0 यानि यह 0 आ गया है यानि option number है हमारा correct answer था अब हम लोग आयन का oxygen संख्या निकालना सिखेंगे यहां पर PO4 3 minus है इसमें पी का हम लोग का oxygen संख्या निकालना है तो देखिए इसे कैसे हम लोग solve करेंगे इसलिए एक से लिखेंगे plus o का हम लोग का पता है minus 2 होता है क्योंकि इससे टो इलेक्ट्रोन चाहीं आक्टेट पुडा करने के लिए यागिक का निकालते थे तो हम लोग यहां पर 0 देते थे लेकिन यहां पर हम लोग आयन का निकाल दाए आयन हम लोग का जीतना रहेगा उतना हम लिखेंगे आयन कितना है माइनस थिरी है तो हम लोग माइनस थिरी लिखेंगे अब हम इसे सॉल्ब करेंगे सॉल्ब करने पर हमारा आएगा यहां पर माइनस एट इक्वल टू इधर हो जाएगा माइनस थिरी और एक्स ब्राबर हो जाएगा माई माइनस 3 प्लस 8 और इसे सॉल्व करने के बाद हम लोग कहा जाएगा प्लस 5 जो हमारा एंसर हो जाएगा आई होब कि आप आयन का ऑक्सिकरन संख्या निकालना समझोंगे आयन में बस हमें ब्राबर की इक्वल टू जीरो ना देके जितना आयन होता है उतना देंगे एक और एक्जाम्पल से आपका कॉंसेप्ट और के लिए हो जाएगा अगला एक्जाम्पल में हमें एच पी ओ थी की टू माइनस में फास्पोरस का ऑक्सिकरन संख्या निकालना इसे वह target हम लोग ऐसे ही सब्सक्स करेंगे एक्ष का लोग करीच का हम लोग का यहां यह होता है www.o.or प्लस 6 माइनस 6 इक्वल to माइनस 2 फिर यहां होजाएगा x माइनस 5 इक्वल to माइनस 2 इसलिए x पराबर हम लोगोंका होजाएगा माइनस 2 प्लस 5 इक्वल to प्लस 3 हम लोगोंका answer होजाएगा I hope कि आप आयन का निकालना आक्सिकरन संख्या अच्छे से समझे होंगे प्रस नमबर एक और दो आपकी स्क्रीन पर है पहला प्रस्ण में के सी एलो थी में सी एल का ऑक्सिकरन संख्या निकालना है के का वन होता है और अक्सीजन का माइनस दो होता है आप इसका ऑक्सिकरन संख्या निकालकर कमेंट में जरूर बताईएगा दूसरा प्रस्ण में NH4 प्लस में यानि नाइट्रोजन का उक्सिक्रन संख्या निकालना है नाइट्रोजन का हमारा उक्सिक्रन संख्या निकालकर आप कमेंट बॉक्स में एंसर जरूर बताईएगा आप दोनों प्रस्णों को सॉल्ब कर कमेंट में एंस करिये